हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? होप सो अच्छे ही होंगे। दोस्तों, आज का ये सेशन मैं क्लास नाइन्थ के लिए लेने जा रहा हूँ और इस सेशन में हम जिस टॉपिक को देखेंगे वो है number system. Already number system के ऊपर मैंने कुछ क्लासेस ले रखे हैं, आप जाके प्लेलिस्ट से चेक कर सकते हैं। तो चलिए हम आज का ये सेशन अब स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज के इस सेशन में हम जिस चीज को देखेंगे वो है कि हमें नंबर इंसर्ट करना है दो Irrational numbers के बीच या फिर दो rational numbers के बीच हमें क्या है, Irrational numbers को इंसर्ट करना है। तो होप सो आप बात समझ रहे होंगे। यहाँ पर हमें क्या करना है, वापस से एक बार बोल दे रहा हूं, हमें यहाँ पर जो Irrational नंबर सपोज दिया हुआ है दो, उसके बीच में हमें rational numbers इंसर्ट करना है या फिर Irrational नंबर दिया उसके बीच में Irrational नंबर ही इंसर्ट करना है या फिर rational numbers दिए उसके बीच में Irrational नंबर इंसर्ट करना है। तो चलिए ये बात अगर आप समझ गए तो यहाँ पर हम क्या है, पहले कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं, उसके बाद हम क्या है क्वेश्चंस लगाएंगे और देखेंगे कि क्या है और कैसे कर रहे हैं हम इसे। तो यहां पर जो कॉन्सेप्ट है उस चीज को समझने की कोशिश कीजिए। सपोज इस क्वेश्चन की हेल्प से क्या है हम देखते हैं। यहां पर क्वेश्चन का गिवन है find two irrational numbers between two and 2.5। मतलब यहां पर हमारे पास क्या है, दो नंबर्स दे रखे हैं टू एंड 2.5, और क्या है हमें इन दोनों नंबर्स के बीच में हमें क्या है दो Irrational numbers को इंसर्ट करना है। तो चलिए कॉन्सेप्ट समझिए। सपोज मान लीजिए हमारे पास दो नंबर्स हैं ए एंड बी और दोनों क्या है डिस्टिंक्ट पॉजिटिव rational numbers हैं। होप सो इतनी बातें आप समझ गए होंगे। उसके बाद क्या कह रहा है, such that a into b is not a perfect square of a rational number। यानी इस केस के लिए जो हमारे पास दो नंबर्स हैं ए और बी, जब इन दोनों को हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो वो जो मल्टीप्लाई होकर रिजल्ट निकल कर आएगा वो एक परफेक्ट स्क्वायर नहीं निकलना चाहिए। अगर ऐसा निकल कर आ रहा है तो उस केस में जो हम फॉर्मूला यूज करेंगे वो होगा अंडर रूट ए बी। तो यहां पर ये अंडर रूट ए बी क्या है, तो ये अंडर रूट ए बी क्या है, एक Irrational नंबर है, क्या है जो ए और बी के बीच में लाई कर रहा है। अब इसी का यूज करके, इसी फॉर्मूले का यूज करके अंडर रूट ए बी का हम क्या करेंगे, यहां पर जो हमें दो नंबर दे रखा है टू एंड 2.5, उसके बीच में हम Irrational numbers को इंसर्ट करेंगे। तो चलिए देखते हैं इसका यूज करके कैसे हम नंबर इंसर्ट करेंगे। अब चलिए यहां पर हमें जो दो नंबर्स क्या गिवन है, टू और 2.5। अगर हम ऊपर वाले कॉन्सेप्ट के हिसाब से देखें तो यहां पर टू जो है वो ए की जगह गिवन है और यहां पर 2.5 जो है ये बी की जगह गिवन है। सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें ए और बी का प्रोडक्ट निकालना है और वहां चेक करना है कि वो क्या है, एक परफेक्ट स्क्वायर ना हो। अगर वो परफेक्ट स्क्वायर हो गया तो क्या है, कुछ रहा ही नहीं, फिर यहां पर वो Irrational नंबर कैसे होगा, परफेक्ट स्क्वायर होगा तो क्या है अंडर रूट उसका निकल जाएगा, वो तो एक rational नंबर बन जाएगा। होप सो आप बात समझ रहे होंगे। तो इसीलिए यहां पर सबसे पहले क्या है, हमें प्रोडक्ट करके देखना है और वो वहां से क्या है एक परफेक्ट स्क्वायर नहीं निकलना चाहिए। तो चलिए यहां पर टू इंटू टू पॉइंट फाइव करेंगे तो यहां हमने लिख लिया टू इंटू टू पॉइंट फाइव होता है फाइव, यानी जैसे ही फाइव निकला अब क्या है हम इस वाले रूल का अंडर रूट ए बी का यहां पर यूज कर सकते हैं। तो क्या कर लेंगे, under root two into two point five equal to हो जाएगा अंडर रूट फाइव। तो यानी टू और 2.5 के बीच जो एक Irrational नंबर निकल कर आ गया वो क्या हो गया, अंडर रूट फाइव।
होप सो इतनी बातें क्लियर हो गई होंगी। अब चलिए, अब यहाँ जब इन दोनों के बीच में ये नंबर निकल कर आ गया, अब क्या करेंगे, या तो पहले वाले नंबर और इस नंबर का यूज करके एक और Irrational नंबर निकाल लीजिए, या फिर इस नंबर का और इस नंबर का यूज करके एक और Irrational नंबर निकाल लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, आप कुछ भी कर सकते हैं। तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर हम ए को ले ले रहे हैं और यहाँ पर अंडर रूट फाइव को ले रहे हैं। अब क्या है, इन दोनों के बीच में क्या है, एक Irrational नंबर निकाल लेते हैं। अब क्या कीजिएगा, आप खुद से एक बार ट्राई करके देखिएगा 2.5 और अंडर रूट फाइव के बीच में एक Irrational नंबर निकालने की। तो चलिए यहां पर हमने क्या किया, वापस से वही कॉन्सेप्ट लगा लिया। क्या, सबसे पहले ए और बी को क्या है, मल्टीप्लाई करना है। यहां तो अंडर रूट फाइव हमें दिख ही रहा है क्या, एक Irrational नंबर है, और टू से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो two into under root five हो जाएगा, यानी ये वापस से क्या है, Irrational नंबर ही रह गया। इसका मतलब वापस से वो कॉन्सेप्ट यूज कर सकते हैं। तो वापस से हमने क्या किया, इसके ऊपर अंडर रूट लगा लिया, यानी under root two into under root five, यानी ये वो दूसरा नंबर है क्या है जो Irrational फॉर्म में निकल कर आ गया, किसके किसके बीच, टू और अंडर रूट फाइव के बीच। यानी ये सभी नंबर जो निकल कर आ रहे हैं वो क्या है, कंप्लीटली ए और बी के अंदर ही निकल कर आ रहे हैं, और ये सभी क्या है, एक Irrational नंबर के फॉर्म में है। होप सो इतनी बातें आपको समझ में आ गई होगी। तो चलिए अब अगले एग्जाम्पल की तरफ चलते हैं। यहाँ पर जो हमारा अगला क्वेश्चन है उसे देखते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, find two irrational number between under root two and under root three. देखिए ये जो क्वेश्चन है बिल्कुल पिछले वाले क्वेश्चन की तरह है। तो क्या करेंगे, हम वही वाला कॉन्सेप्ट लगाएंगे यहाँ पर और इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। तो यहाँ पर क्या दिया हुआ है, ए की जगह दिया हुआ है अंडर रूट टू और बी की जगह दिया है अंडर रूट थ्री। तो चलिए हम यहाँ सबसे पहले क्या है डिनोट कर लेते हैं, ए की जगह अंडर रूट टू और बी की जगह अंडर रूट थ्री। अब क्या करना है, सबसे पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है। तो मल्टीप्लाई करने से क्या है, एक परफेक्ट स्क्वायर नहीं आना चाहिए, तभी क्या है हम वो वाला कॉन्सेप्ट लगा सकते हैं। तो यहाँ मल्टीप्लाई कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, अंडर रूट टू और अंडर रूट थ्री। जैसे ही under root two under root three को मल्टीप्लाई करेंगे तो यह आ जाएगा टू इंटू थ्री के अंदर पूरा अंडर रूट, यानी ये निकल कर आ जा रहा है अंडर रूट सिक्स। यानी जैसे ही ये अंडर रूट सिक्स आया निकलकर, इसके ऊपर क्या है वापस से एक रूट लगा लेंगे। होप सो बात आप समझ गए होंगे क्यों, क्योंकि यहाँ ए दिया है खुद ही अंडर रूट टू और यहाँ बी दिया है अंडर रूट थ्री, यानी इन दोनों को मल्टीप्लाई करें तो अंडर रूट सिक्स आ जा रहा है मल्टीप्लाई करके। अगर यहाँ पर परफेक्ट स्क्वायर नहीं आ रहा तो उन दोनों को क्या है मल्टीप्लाई करके एक रूट के अंदर डाल देना है। तो हमने यहाँ पर डाल लिया। तो यहाँ पर देखिए ध्यान से, यहाँ पर निकल कर आ गया अंडर रूट और फिर अंडर रूट सिक्स। अब यहां पर क्या करेंगे, ये जो अंडर रूट होता है ये पावर में चढ़कर हो जाता है वन बाई टू, यानी यहां पर हम इसे ऐसा लिख सकते हैं six to the power one by two और वापस से इसका complete power one by two, यानी अब दो पावर क्या है आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे। तो यहां जो हो जाएगा सिक्स का कंप्लीट पावर वो हो जाएगा six to the power one by four. Hope so बातें आपको क्लियर हो गई होंगी। अब ध्यान से यहां पर हमारा एक नंबर तो निकल कर आ गया। अब क्या है, हमें यहाँ पर दो Irrational numbers निकालना है, तो अब दूसरा Irrational नंबर निकालेंगे। तो अब मैं वापस से क्या कर रहा हूं, अंडर रूट टू को ले ले रहा हूँ और इस नंबर को ले ले रहा हूँ और इन दोनों के बीच क्या है, एक और Irrational नंबर निकाल लेता हूँ। आप क्या कीजिएगा, खुद से six to the power one by four को ले लीजिएगा और अंडर रूट थ्री को ले लीजिएगा और इन दोनों के बीच क्या है, एक Irrational नंबर निकाल लीजिएगा। कोई दिक्कत नहीं है, है ना, आप कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन बशर्ते क्या है, वो जो नंबर है वो अंडर रूट टू और अंडर रूट थ्री के बीच में ही होना चाहिए। अब चलिए, अब यहाँ पर वापस से हमारा जो अगला नंबर क्या निकल कर आ गया, six to the power one by four, और यहाँ पर एक नंबर हमने ले लिया अंडर रूट टू। अब यहाँ पर क्या करेंगे, वही फॉर्मूला वापस से लगाएँगे। अब क्या है, अंडर रूट टू और six to the power one by four को मल्टीप्लाई करेंगे तो परफेक्ट स्क्वायर नहीं आना चाहिए और बिल्कुल नहीं आएगा, वो दिख ही रहा है नहीं आएगा। तो अब वापस से क्या करेंगे, इस वापस से अंडर रूट के अंदर इन दोनों को मल्टीप्लाई करके डाल लेंगे। यहाँ डाल लिया हमने under root two into six to the power one by four. अब ध्यान से, अब क्या है, ये अंडर रूट टू है, यानी यहाँ पर अगर हम ध्यान दें two to the power half हो जाएगा ये पहले से ही, और ये जो अंडर रूट है ये क्या है, इस पूरे के ऊपर क्या है, एक और हाफ बनकर आ जाएगा। वापस से मल्टीप्लाई, अब यहाँ पहले से ही six to the power one by four है, वापस से मल्टीप्लीकेशन के फॉर्म में है, मतलब ये जो अंडर रूट है ये क्या है, जब जैसे ही पावर के फॉर्म में बनेगा तो क्या है, इन दोनों के ऊपर क्या है, पावर में हाफ बनकर आ जाएगा। तो एक बार इसके ऊपर हाफ बनकर आ गया और दूसरे बार में क्या है, इसके ऊपर भी हाफ बनकर आ जाएगा। तो यहाँ से टोटल कितना निकल जाएगा, देखिए two to the power one by four into six to the power one by eight, यानी जो हमारा अगला Irrational नंबर निकल कर आ गया अंडर रूट टू और अंडर रूट थ्री के बीच में, वो क्या है, वो ये है। यानी हमने क्या है, दो Irrational नंबर्स निकाल लिए, एक six to the power one by four और दूसरा यहाँ पर जो हमने अभी निकाल लिया। होप सो जो मैंने आपको बताया आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए अब अगले क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पर जो हमारा अगला क्वेश्चन है उसे देखते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, find two irrational number between point one two and point one three. अब ध्यान से यहाँ पर जो दिया हुआ है ना नंबर, हम बिल्कुल पिछले वाला कॉन्सेप्ट भी लगाकर कर सकते हैं, लेकिन ध्यान से यहाँ पर जो नंबर दिया है वो डेसिमल फॉर्म में दिया है। It means थोड़ा सा कैलकुलेशन क्या होगा, टफ हो जाएगा। तो क्या करेंगे हम, पिछला वाला कॉन्सेप्ट इस तरह के क्वेश्चंस पर अप्लाई नहीं करेंगे। तो फिर कैसे सॉल्व करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे हम बाय डेफिनेशन। तो हमने रैशनल नंबर और Irrational नंबर का डेफिनेशन क्या देखा था, रैशनल नंबर में हमें देखा था वो नंबर जो क्या होता है, टर्मिनेटिंग होता है और रिपीटिंग होता है। और Irrational नंबर्स क्या होते हैं, ये नॉन टर्मिनेटिंग होते हैं और ये नॉन रिपीटिंग होते हैं। इसका मतलब ये जो Irrational नंबर का डेफिनेशन अभी मैंने कहा कि नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग वाला, उसका ही कॉन्सेप्ट लगाकर क्या है, खाली हम नंबर इंसर्ट करके लिख लेंगे और हमारा क्या है क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए ध्यान से, अब क्या है हमारे पास जो यहाँ पर रेंज दिया हुआ है 0.12 से 0.13 का, यानी इसके बीच में ही नंबर हमें क्या है डालना है। तो क्या दिक्कत है, हमें ऐसा नंबर इंसर्ट करना है जो 0.12 से बड़ा हो और 0.13 से क्या हो, छोटा हो, और वो क्या हो, Irrational नंबर हो। चलिए तो देखिए ध्यान से, यहाँ पर हम सपोज मान लीजिए हमारा पहला नंबर कुछ ए है, तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं 0.12 और हमारा डेफिनेशन क्या है, नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिपीटिंग। अब इसके बाद जितने भी नंबर्स मैं लिखूँगा वो क्या है, वो होने चाहिए नॉन रिपीटिंग के फॉर्म में, है ना। तो ध्यान से यहां पर मैं इंसर्ट करता हूं zero one zero zero one triple zero one and so on, ये ऐसा ही बढ़ता जाएगा। जरा ध्यान से देखिए, पॉइंट वन टू के बाद सबसे पहले जीरो वन आया, उसके बाद डबल जीरो वन आ गया, उसके बाद ट्रिपल जीरो वन आ गया और ऐसे ही ये बढ़ता जाएगा। इसका मतलब अब ये जो जीरो वन है ये बार बार रिपीट नहीं कर रहा है, ये जीरो क्या है, इंक्रीज होता जा रहा है एक एक करके। इसका मतलब यहाँ पर ये क्या हो गया, ये हो गया नॉन रिपीटिंग। होप सो बात आपको क्लियर हो गई होगी। और वापस से देखिए यहाँ पर ये नंबर क्या है, 0.12, और ये जो नंबर हमने यहाँ इंसर्ट किया ये 0.12 से क्या है, बड़ा है, लेकिन 0.13 से छोटा है, यानी इसके बीच में आ गया और ये नंबर क्या हो गया, एक Irrational नंबर हो गया। होप सो आपको बातें क्लियर हो गई होंगी। अब चलिए, अब सपोज मान लेते हैं हमारा जो दूसरा नंबर इंसर्ट करना है उसे हमने मान लिया कुछ बी, कोई दिक्कत नहीं है। अब वापस से ध्यान दीजिए, यहाँ पर वापस से लिखेंगे हम 0.12। अब इसके बाद वापस से जो नंबर हम इंसर्ट करेंगे वो क्या होगा, वो नंबर क्या है, रिपीटिंग के फॉर्म में नहीं होना चाहिए। तो अब ध्यान दीजिए, यहाँ पर मैं इंसर्ट कर लेता हूँ 10। इससे पहले हमने क्या किया, 01 लगाया था। अब क्या है, अब हम 10 का कॉन्सेप्ट यूज कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कुछ भी कर सकते हैं आप, बस खाली क्या है, इससे बड़ा होना चाहिए और इससे छोटा होना चाहिए। अब ध्यान से, अब क्या करेंगे, हम वापस से लाएंगे 1, लेकिन यहाँ पर दो जीरो लगा दिया। अब वापस से लाएंगे हम 1, लेकिन यहाँ पर हमने तीन जीरो लगा लिया, और ये क्या है, प्रोसेस बढ़ता ही जाएगा। जरा देख लीजिए, 0.12, यहाँ पर 12 था, लेकिन इसके बाद अब जो हमने यहाँ पर नंबर लगाए हैं उसे जरा देखते हैं वो रिपीट कर रहा है या नहीं। देखिए यहाँ पर 10 था, उसके बाद वन डबल जीरो आ गया, उसके बाद वन ट्रिपल जीरो आ गया, मतलब नंबर अब क्या है, सेम प्रोसेस में रिपीट नहीं कर रहा है, और ये नंबर जो है इससे बड़ा है और इससे क्या है, छोटा है, और हमें दो Irrational नंबर इंसर्ट करने थे, हमने बाय डेफिनेशन क्या है इसे इंसर्ट कर लिया। होप सो जो मैंने आपको बताया और समझाया आपको सारी बातें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अब चलिए यहां पर जो हमारा अगला क्वेश्चन है उसे देखते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, find three different irrational numbers between the rational numbers five by seven and nine by eleven. यानी अब हमें फाइव बाई सेवन और नाइन बाई इलेवन के बीच में क्या है, तीन डिफरेंट Irrational numbers को इंसर्ट करना है। अब ध्यान से, अब क्या करेंगे, थोड़ा ध्यान से समझने की कोशिश करें इस तरह के क्वेश्चंस में। यहां पर जो हमारे पास फाइव बाय सेवन दिया है, नाइन बाय इलेवन दिया है, ये क्या दिया हुआ है, फ्रैक्शन के फॉर्म में। तो हम क्या करते हैं, इसे सबसे पहले डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो मैंने क्या किया, फाइव बाय सेवन को डिवाइड किया तो ये क्या निकला, कुछ 0.714 एंड सो ऑन, आगे कुछ निकलेगा। उसके लिए अधिक दिमाग नहीं लगाना है, आप बस क्या कीजिएगा, डेसिमल के बाद तीन पॉइंट निकाल लीजिएगा, उसके बाद छोड़ दीजिएगा। उसी तरह क्या किया मैंने यहाँ पर नाइन बाय इलेवन को डिवाइड किया और ये यहाँ निकल कर आ गया 0.81। यहाँ पर क्या है, 8181 रिपीट करना शुरू हो जाएगा, है ना, इस केस के लिए। इसीलिए मैंने क्या किया, खाली 0.81 लिखकर छोड़ दिया है। अब क्या करना है, जब हमने इतना काम कर लिया तो उसके बाद जो इससे पहले वाले क्वेश्चन के अंदर हमने कॉन्सेप्ट लगाया था बाय डेफिनेशन यहाँ पर भी उसी कॉन्सेप्ट का यूज करके क्या है, हम नंबर्स को इंसर्ट कर लेंगे। और नंबर्स क्या होने चाहिए, अब 0.71 से बड़ा होना चाहिए और 0.81 से छोटा होना चाहिए। और यहाँ मांगा है Irrational नंबर, इसका मतलब ना ही वो क्या होना चाहिए, रिपीट करना चाहिए, और ना ही वो टर्मिनेट करना चाहिए। अब ध्यान से, तो अब क्या करेंगे इस केस के अंदर, अब यहाँ पर जो मैं पहला नंबर इंसर्ट करने जा रहा हूं उसे मैंने मान लिया कुछ ए, और अब ध्यान से देखिए वो नंबर 0.71 से बड़ा होना चाहिए। तो मैं क्या करता हूं, यहाँ पर लिख लेता हूं 0.72। उसी तरह यहाँ पर दूसरा नंबर जो मैं इंसर्ट करूंगा उसे मैं लिख लेता हूं 0.73। अब तीसरा नंबर जो इंसर्ट करूंगा उसे मैं लिख लेता हूं 0.74। अब ध्यान से, खाली इतना ही लिखने से काम नहीं चलेगा, हमें इसे दिखाना होगा क्या ये नॉन रिपीटिंग है। तो क्या करेंगे, अब यानी ध्यान दीजिए, यानी पॉइंट के बाद 72 है, अगर ये रैशनल नंबर होता तो 72 72 72 क्या है, रिपीट करता चला जाता, लेकिन हम ऐसा करेंगे नहीं क्योंकि हमें क्या है, Irrational नंबर चाहिए। तो अब मैं क्या कर रहा हूं, यहां पर एक जीरो लगाया, यहां लिख दिया मैंने 72। उसके बाद क्या है, वापस से यहां पर दो जीरो लगाया, मैंने लिख दिया 72, और इसी तरह सो ऑन बढ़ता चला जाएगा। चलो देखिए एक बार, यहां पर था 72, इसके आगे एक भी जीरो नहीं था। अब क्या है, वापस से एक और जीरो इंसर्ट कर लिया हमने, फिर 72, यानी अब क्या है, फिर दो जीरो आ गया, फिर 72, सो ऑन, ऐसे ही क्या है जीरो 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 बढ़ाते चले जाएंगे। और यहाँ पर अब देखने में आ रहा है और समझ भी आ रहा है कि यहाँ पर क्या है, पॉइंट के बाद जो नंबर लिखे हैं वो क्या है, रिपीट नहीं कर रहे हैं। होप सो बातें आपको समझ में सभी आ गई होंगी। इसी तरह यहाँ पर भी वही काम करेंगे, यहाँ 73 लिखा है, एक जीरो यहाँ लगाओ, फिर 73 यहाँ लिख दो, फिर यहाँ पर अब दो जीरो लगाओ, 73 यहाँ लिख दो, और आगे सो ऑन बढ़ जाएगा। वापस से यहाँ भी देखिए, अगर ये रैशनल नंबर हो जाता तो जो यहाँ पर डेसिमल है उसके बाद 73 हमने लिखा है, ये 73 क्या है, बार बार रिपीट करना शुरू कर देता, लेकिन यहाँ पर ऐसा तो दिख नहीं रहा है। क्यों? क्योंकि जीरो क्या है, यहाँ पर एक जीरो आया, फिर 73 आया, फिर दो जीरो आया, फिर 73 आया, और इसी तरह क्या ये प्रोसेस बढ़ता चला जाएगा। तो यहाँ पर ये क्या है, दूसरा Irrational नंबर है जो हमने क्या है इन दोनों के बीच में इंसर्ट करके लिख लिया। उसी तरह यहाँ पर भी यही जो कॉन्सेप्ट ऊपर लगाया यहाँ पर भी वही कर लेंगे। यहाँ पर भी पॉइंट के बाद 74 है तो यहाँ पर 0 7 4 0 0 7 4, और ये क्या है, प्रोसेस आगे बढ़ता ही चला जाएगा। यानी हमें क्या बोला था, तीन क्या है डिफरेंट Irrational numbers इन दोनों के बीच में इंसर्ट करना है, और हमने देखिए कितना इजीली इंसर्ट कर लिया है ना, कुछ हमें कोई दिक्कत भी नहीं हुई करने के लिए, हमने खाली डेफिनेशन का यूज किया और इजीली यहां पर नंबर्स निकाल लिए। होप सो जो मैंने आपको समझाया आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलिए यहां पर जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है उसे देख लेते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, find two rational numbers between 0.23, 233, 2333 and so on, आगे ऐसे ही बढ़ता चला गया, and 0.25, 255, 2555 and so on. अब ध्यान से जरा देखिए, पहले हमने क्या किया, Irrational numbers को इंसर्ट किया। अब यहाँ पर दो rational numbers को क्या करना है, यहाँ निकालना है। और यहाँ पर क्या है, ये दोनों जो नंबर गिवन है ये दोनों ही दिख रहे हैं हमें क्या, Irrational numbers है। क्यों? क्योंकि यहाँ नंबर क्या है, ना ही टर्मिनेट हो रहा है। टर्मिनेट कहने का सेंस क्या है कि नंबर खत्म हो जाना चाहिए एक समय पर आकर, लेकिन यहाँ वो भी नहीं हो रहा है, ये तो बढ़ता ही चला जा रहा है। और साथ ही साथ ये क्या है, नॉन रिपीटिंग है, रिपीट भी नहीं कर रहा है। होप सो बातें आपको क्लियर होंगी और डेफिनेशन में हमने देखा भी था पहले, तो आपको सब कुछ सब पहले से ही क्या है समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर क्या करना है, हमें दो rational numbers इंसर्ट करने हैं। अब जो दो rational numbers हमें इंसर्ट करने हैं वो नंबर क्या है, 0.23 से बड़ा होना चाहिए और 0.25 255 इनसे क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए। तो चलिए कोई दिक्कत नहीं है। सपोज यहाँ पर क्या है, मैं जो यहाँ पहला नंबर इंसर्ट करूंगा उसे ए मान लेता हूं और यहाँ पर जो दूसरा नंबर इंसर्ट करूंगा उसे क्या है, मैं बी मान लेता हूं। अब ध्यान से नंबर क्या होना चाहिए, अभी मैंने कहा 0.23 233 से बड़ा होना चाहिए और जो नंबर है 0.25 255 से छोटा होना चाहिए। तो यहाँ जो मैं पहला नंबर इंसर्ट करता हूं वो कर लेता हूं 0.25। जरा ध्यान दीजिए, 0.25 जो है 0.23 से तो बड़ा ही है, वो साफ साफ दिख रहा है, और ये 0.25 जो है ये 0.25255 से छोटा है। होप सो बातें आपको क्लियर हो गई होंगी। तो यहाँ पर जो हमने यहाँ नंबर इंसर्ट किया 0.25, आप ध्यान दीजिए भले ही यहाँ नंबर रिपीट नहीं कर रहा है लेकिन नंबर यहाँ टर्मिनेट हो जा रहा है, इसके आगे कुछ है ही नहीं, बस इतना ही है। तो यानी ये तो एक रैशनल नंबर की कैटेगरी में आ गया। क्यों? क्योंकि हम 0.25 को लिख सकते हैं क्या, वन अपॉन फोर, हमने इसे पी बाई क्यू के फॉर्म में भी लिख लिया। होप सो बातें आपको समझ में आ गई होंगी मैं क्या कह रहा हूं। अब चलिए, अब क्या है, वापस से दूसरा नंबर इंसर्ट करना है। तो दूसरा नंबर इंसर्ट करने के लिए मैं क्या करता हूं, यहां पर जो मैंने 0.25 इंसर्ट किया था ना, अब इसी 0.25 को अब मैं रिपीट करना शुरू कर देता हूं। तो अब ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए यहां नंबर क्या है, अब रिपीट हो रहा है, यानी कि हमारा डेफिनेशन क्या था, नंबर क्या है रैशनल नंबर के लिए, रिपीट करना चाहिए डेसिमल के बाद, तो यहां रिपीट कर रहा है। तो हम इसे क्या लिख सकते हैं, ऐसा लिख सकते हैं ना, 0.25 के ऊपर बार। होप सो बातें आपको क्लियर होंगी। और कैसे इसे कन्वर्ट करना है फ्रैक्शन में मैंने ऑलरेडी आपको क्या है पहले ही पढ़ा दिया है, तो आपको ये सभी चीजें क्या है क्लियर होंगी। बस हमें यहाँ क्या करना है, खाली नंबर्स निकालने हैं। तो हमने नंबर निकाल लिया, एक नंबर हमारा क्या हो गया 0.25 और अगला नंबर क्या हो गया 0.25 के ऊपर बार, यानी पॉइंट के बाद जो 25 है बार बार रिपीट कर जाएगा। होप सो मैंने यहाँ क्या किया, कैसे किया और क्यों किया, आपको सब कुछ अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो चलिए आज के इस सेशन में बस इतना ही। अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया तो अपने दोस्तों को इसे शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पर लाइक करें, कमेंट करें। तब तक के लिए thank you, have a nice day.